Hello everyone, welcome to water food. आज मैं बना रही हूँ मटर पनीर कुलचा। ये एक भरवे कुलचे की रेसिपी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं मटर पनीर कुलचा बनाने के लिए हमें क्या क्या सामान चाहिए। यह है सौ ग्राम पनीर, दो हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ का प्याज, एक कप हरी मटर। मैंने फ्रोज़न मटर ली हैं, अगर आप नॉर्मल मटर ले रहे हैं तो उनको चार से पाँच मिनट पका लें पानी में। दो कप मैदा, ऑयल, कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, घी का भी यूज़ कर सकते हैं, बेकिंग पाउडर, गरम मसाला, चाट मसाला, ज़ीरा, लाल मिर्च पाउडर, नमक और तीन चौथाई कप दूध। दो कप मैदा में हम यूज़ करेंगे तीन चौथाई कप दूध। सबसे पहले आटा मांड लेते हैं, उसके बाद सब्जियां काटेंगे और पनीर को भी ग्रेट कर लेंगे। आटा बनाने के लिए मैदा में डालेंगे एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, दो चम्मच तेल, दूध तीन चौथाई कप और अब इसका एक सॉफ्ट आटा गूंथ लेंगे। थोड़ा सा इसमें हम पानी भी मिलाएंगे ज़रूरत के हिसाब से। चाहें तो आप दूध अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन दूध डालने से जो आटा है वो ज़्यादा सॉफ्ट, कुलचे भी ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। आटा में इसी तरीके से इतना ही सॉफ्ट गूंथना है। अभी आटा थोड़ा सा स्टिकी है, लेकिन रेस्ट करने के बाद ये ठीक हो जाएगा। थोड़ा सा अपने हाथों पर ऑयल लगा लें और इसको बांध कर रख दें।
चारों तरफ़ तेल लगाएँ और एक कॉटन के कपड़े को थोड़ा सा भिगोकर, इस तरीके से भिगोकर निचोड़ें और इसके ऊपर ढक दें। इस तरीके से इसको कवर करें और 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दें। जब तक आटा रेस्ट कर रहा है, इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। अब काट लें सब्ज़ियाँ। प्याज को और मिर्च को बहुत बारीक बारीक काटना है। प्याज और मिर्च को मैंने काट लिया है। पनीर को ग्रेट कर ले, यानी कद्दूकस कर ले। और मटर को भी दरदरा पीस लें। मटर को भी मैंने दरदरा पीस लिया है। अब बनाते हैं इसकी स्टफिंग। स्टफिंग बनाने के लिए एक पैन गरम करें। इसके अंदर डालें एक बड़ा चम्मच तेल। तेल गरम होने के बाद इसमें डालें एक टीस्पून ज़ीरा। फिर डालें प्याज। प्याज को हल्का सुनहरा होने तक भूनें। फ्लेम को मीडियम रखना है। प्याज हल्की सुनहरी हो गई है। अब इसमें डालें मटर। साथ ही इसमें डालें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार।
अच्छे से मिला लें और दो से तीन मिनट तक पकाएँ। दो मिनट हो गए हैं, अब गैस को बंद कर दें और इस मिश्रण को अब ठंडा होने दें। ये मटर का मिक्स अब ठंडा हो गया है। अब इसके अंदर डालें पनीर, हरी मिर्च। मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड करूँगी। एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच चाट मसाला। अच्छे से मिक्स कर लें। तवा गरम कर लें। आटे ने भी अच्छे से रेस्ट कर लिया है। हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाएँ और एक बॉल के साइज़ की लोई बना लें। किचन टॉप पर भी थोड़ा सा ऑयल लगा लें। लोई को ऐसे थोड़ा सा फैलाकर मटर पनीर का मिश्रण इस तरीके से इसके अंदर रखें। और हाथों से दबा दबा कर इसको चारों ओर से खींचकर बंद करना है। किचन टॉप पर रखें और हाथों से ऐसे फैलाएँ। आप चाहें तो बेलन का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं हाथों से ही इसको इस तरीके से फैला दूँगी। अगर थोड़ा बहुत मिश्रण बाहर निकलता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
चारों तरफ़ अच्छे से फैलाना है। और अब इसको उठाकर तवे पर डाल दें। फ्लेम को लो मीडियम रखना है। अब इसको ऊपर से ढक दें ताकि कुलचा अंदर से भी अच्छे से पक जाए। दो मिनट तक कुलचे को ऐसे ही पकाना है ढककर। तब तक दूसरा कुलचा भी बना लें। दो मिनट हो गए हैं, अब कुलचे को पलट दें। ये देखिए, कितना बढ़िया टेक्सचर आया है कुलचे का। वापस से इसको ढक दें और दूसरी साइड से भी ऐसे ही पका लें। दो मिनट हो गए हैं, अब इसका ढक्कन उतार दें और थोड़ा सा दबा दबा कर किनारों से भी पका लें। ये कुलचा बनकर तैयार है। अब इसको उतार लें और उतारते ही इस पर लगा दें मक्खन। चाहे तो घी भी लगा सकते हैं। अब दूसरा कुलचा भी ऐसे ही पका लें। ये दूसरा कुलचा भी तैयार है। अब ये कुलचों को मैंने ऐसे पीसेस में काट लिया है। अब इसकी कर लें प्लेटिंग। इसके साथ रखूँगी थोड़ी सी प्याज। और गार्निश करूँगी थोड़े से पुदीना के पत्तों से। और ये हमारे बढ़िया होममेड मटर पनीर कुलचे तैयार हैं। आप भी अपने घर पे इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे बताएँ। और अगर आपको ये मटर पनीर कुलचे की रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.